Hello everyone, I am Preety Toshniwal and welcome to my channel. एक बार फिर से मैं आपके साथ हूँ एक नए डिज़ाइन के साथ। आप में से।
आज के वीडियो में ये तोरण हम बनाना सीखेंगे। बहुत इजी है, स्टेप बाय स्टेप इसे हम बनाएंगे। इसके लिए सबसे पहले देखिए गोल्डन कलर का रेडी बेस है, 40 इंचेस जो इसके लंबाई है, 2 इंचेस चौड़ाई और 3 रिंग्स लगी होती है हैंग करने के लिए। उसके बाद गोल्डन कलर के लेस है और रोज़ गोल्ड कलर की लेस है। इसे जो है हमें बेस के ऊपर चिपकाना है। आप चाहे तो इसे स्टिच भी कर सकते हैं, फैब्रिक लेस है, बेस भी हमारा फैब्रिक का है और इस तरह से ग्लू से भी आप चिपका सकते हैं। Fabric to fabric glue gun भी अच्छा चिपकाता है। तो इस लेस को जो है हमें ये बेस को कवर करना है इसके साथ, इस तरह से पूरे बेस पे हमें इसे चिपकाना है। ये देखिए इसी के साइज़ की मैंने कट की हुई थी। और इसके बाद ये लगाने के बाद ये रेड कलर की एक लेस है, ये हमें इसके ऊपर में चिपकानी है। तो देखिए ऊपर में जो इसके लाइन है लेस की, उसके ऊपर हम ग्लू लगाएंगे और उससे ऊपर में इस तरह से ये लेस हम चिपकाएंगे। थोड़ा सा ब्रॉड हो जाएगा इससे जो हमारा बेस है। इसे भी आप चाहे तो स्टिच कर सकते हैं, हैंड स्टिच कर सकते हैं, मशीन से कर सकते हैं। और इस तरह से जो है इसे हम पेस्ट कर देंगे। इसके ऊपर एक्स्ट्रा जो लेस है उसे कट कर देंगे। ये बेस को हम एक बार साइड रखेंगे। उसके बाद कुछ पीसेस हमें रेडी करके रखने हैं। फ्यूजिंग का पीस है एक, ये बाउल से मैं सर्कल कट कर रही हूँ। 3.5 इंचेस जो है डायमीटर है सर्कल का, आपके पास जो भी हो या फिर आप ऐसे भी सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं। 3.5 इंचेस का ये सर्कल हमें लेना है। इस तरह से जो है एक्स्ट्रा पार्ट इसका कट करके और उसके बाद ये गोल्डन कलर की लेस है, सर्कल के किनारे किनारे पर हमें ये लेस लगानी है और सर्कल को पूरी तरह से कवर करना है। इसे भी आप स्टिच कर सकते हैं, नहीं तो ग्लू का यूज़ कर सकते हैं, दोनों ऑप्शन है। जितना आप स्टिच करेंगे उतनी तोरण जो है वो स्ट्रॉन्ग बनेगी। उसके बाद ये गोटा का एक पेच है, इसे हम इसके सेंटर में पेस्ट करेंगे। ये भी फैब्रिक पेच है, इसे भी आप हैंड स्टिच कर सकते हैं। तो इस तरह के जो है 5 पेचेस हमें बनाने हैं। ये हमने रेडी करके रख लिए। उसके बाद 3 इंचेस का ये लोटस है, ये एक रेडी लटकन है, ऑरेंज कलर का लोटस है। लोटस का जो होल है वहाँ से हमें ये लटकन डालनी है और इसके साथ अटैच करके हमें इसे लटकाना है। तो इस तरह से देखिए बहुत सिंपल तरीका है। होल में जो आप एक थ्रेड डालेंगे, दूसरे थ्रेड से इस तरह से इसे सिक्योर कर देंगे, नोट लगा देंगे और थोड़ा सा ग्लू हम पीछे में डाल रहे हैं थ्रेड्स पर ताकि ये निकलेगा नहीं, खुलेगा नहीं। और थोड़ा सा इसे ड्राई होने देंगे। उसके बाद ये आगे में जो होल हमारा दिख रहा है वहाँ पर ये पर्ल का एक पेच है, ये हम लगा देंगे। तो इस तरह के भी जो है 5 पीस हमें रेडी करके रखने हैं। थोड़ी सी तैयारी करनी पड़ती है जब हम इस तरह के लटकन बनाते हैं जो थोड़ी हैवी हो। उसके बाद ये बेस हम लेंगे। सबसे पहले बेस को फोल्ड करके इसका सेंटर हम निकालेंगे। ये इसका सेंटर है। सिंपल सा तरीका, आप मेजरमेंट टेप भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो इस तरह से फोल्ड करके भी। सबसे पहले ये सेंटर हमने निकाला। यहाँ पर जो है पेच हमें चिपकाना है। पेच का जो सेंटर है और जो सेंटर हमने निकाला है वो दोनों बराबर आने हैं। और इस तरह से ग्लू लगाकर आप इसे हैंड स्टिच कर सकते हैं।
और यहाँ पर ये जो पेज है हमें इस तरह से चिपकाना है। हैंड स्टिच का मैं बार बार इसलिए कह रही हूँ क्योंकि बहुत से लोग चाहते हैं कि जब हम इसे वॉश करें तो कुछ भी निकले ना, ग्लू से अगर किया हुआ होगा तो फिर भी निकल जाता है। उसके बाद इन दोनों के बीच में देखिए, एक हमने किनारे पर पेच लगाया, एक सेंटर में लगाया और उसके बाद सेंटर और किनारे के बीच में हमें ये पेच लगाना है। तो इस तरह से देखिए हमने इसका सेंटर निकाला। आप मेजरमेंट टेप यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो पेचेस के ऊपर पेचेस हमने फोल्ड करके और सिंपल तरीके से इसका जो है सेंटर निकाल लिया और यहाँ पर इस तरह से हमने पेच चिपका दिया। तो ये हाफ बेस हमारा रेडी है और दूसरा जो पार्ट है हाफ, वो भी हमें इसी तरह से रेडी करना है। फाइव पेचेस हमारे यहाँ पर लग गए हैं। उसके बाद ये फाइव जो लोटस हमने रेडी किए थे, इस तरह से हमें पेज के ऊपर इन्हें चिपकाना है। थ्री फोर्थ पार्ट जो है लोटस का वो पेज के ऊपर आएगा और उतने ही पार्ट में हमें ग्लू लगाना है। और इस तरह से देखिए ये लोटस का जो ऊपर का होल है वहाँ से आप थ्रेड और नीडल पास कर सकते हैं, इसे साथ में स्टिच कर सकते हैं। और इसी तरह से पांचों पेचेस के नीचे हमें ये लोटस लगाने हैं जो हमने लटकन के साथ रेडी किए थे इस तरह से। तो एक पार्ट हमारा कंप्लीट हुआ। उसके बाद इन पेचेस के बीच में जो जगह है, जो लेस हमारी दिख रही है, इस तरह का ये सर्कल पेच आता है, इसे हाफ में हम कट करेंगे। तो इस तरह से ये कट करके मैंने हाफ ये सेमी सर्कल निकाले हैं और चार सेमी सर्कल हमें चाहिए। यहाँ पर इन्हें हमें चिपकाना है तो इस तरह से ग्लू डालेंगे। इन्हें भी आप स्टिच कर सकते हैं। मोस्ट ऑफ द चीज़ें फैब्रिक की है, होल्स है उनके ऊपर। और यहाँ पर इस तरह से देखिए ये लोटस हमें लगाना है, ऑरेंज कलर का जो हमारा लोटस है सेम साइज है थ्री इंचेस, और ये सेमी सर्कल के ऊपर इस तरह से हमें लगाना है। और इसी तरह से बेस में यहाँ पर ये पेच इसके ऊपर हम लगा देंगे और इसी तरह से बेस में जहाँ जहाँ पर चार जगह पे हमें ये लगाना है, जो सर्कल्स है उसके बीच में हमें ये लगाना है, तो चार जगह पे हमें ये लगाना है। तो देखिए ये एक बेस हमारा रेडी है। उसके बाद लटकन यहाँ पर हम लगाएंगे। उसके लिए देखिए काकड़ा पैटर्न का वाइट कलर का लटकन है, जो सेमी सर्कल है उसके नीचे हमें ये लगानी है। इसे आप देखिए इस तरह से रीसाइज कर सकते हैं। तो चार लटकन यहाँ पर लगेगी, चारों का साइज आप सेम कर लीजिए, आगे पीछे थोड़ा खिसका के। उसके बाद देखिए दो तरीके से इसे हम लगाएंगे, जहाँ पर आपका थ्रेड छोटा हो नीडल में थ्रेड हम डालेंगे। सिक्सटीन एम एम के यहाँ पर दो राउंड पर्ल्स हम डालेंगे। और अटैच करने के लिए देखिए यहाँ सेंटर से हमें करना है, जो लोटस है और जो सेमी सर्कल है उसके बीच में जो जगह है उसका सेंटर लेके और इस तरह से हम बेस के साथ इसे अटैच करेंगे। एक थ्रेड को जो है काकड़ा पैटर्न का ये जो है इसमें दो थ्रेड है, एक थ्रेड को हम वापस खींच लेंगे और इस तरह से देखिए यहाँ पर इसके साथ हम इसे टाई कर देंगे नोट लगाकर। एक्स्ट्रा थ्रेड को कट कर देंगे, इसके ऊपर ग्लू डाल देंगे ताकि ये निकलेगा नहीं, अच्छा सिक्योर हो जाएगा। और दूसरे साइड में देखिए हमारा थ्रेड थोड़ा सा लंबा है, ये जस्ट ऑप्शन है कि अगर कभी आपका थ्रेड थोड़ा छोटा हो कभी थोड़ा लंबा हो तो किस तरह से लगाए, तो इसे आप डायरेक्ट अटैच कर सकते हैं, वही वही तरीका है। यहाँ पर दो बॉल्स हम डालेंगे, यहाँ इसे बेस के साथ अटैच करेंगे और इस तरह से इसे हम पैक कर देंगे। निडल यहाँ पर आपको थोड़े बड़े होल के चाहिए क्योंकि डबल थ्रेड है, थोड़े मोटे थ्रेड्स भी हैं। और इसी तरह से देखिए पूरे बेस में हमें ये जहाँ पर सेमी सर्कल है, चार जगह पे ये सेमी सर्कल है, वहाँ वहाँ पर हमें ये वाइट जो है माला लटकानी है। और इसके साथ का जो है साइड हैंगिंग भी हम बनाएंगे, उसके लिए लोटस लेंगे, वही तरीका है, उसके साथ लटकन अटैच करेंगे और यहाँ पर जो है पेच डालेंगे। उसके बाद ये जो माला है ये थोड़ी सी लंबी है क्योंकि साइड लटकन के लिए हम ले रहे हैं। जो bandanwar में हमने लगाई वो सेवन इंचेस की थी, ये टेन और इलेवन इंचेस की इतनी कुछ है। तो इस तरह से देखिए लोटस के ऊपर जो होल था उसके साथ हमें इसे अटैच करना है इस तरह से। और इसके ऊपर का जो थ्रेड है वहाँ पर हम दो बॉल्स डालेंगे जो हमने तोरण में भी यूज़ की थी। तो इस तरह से देखिए डायरेक्ट भी हम डाल सकते हैं। ये बॉल्स का जो होल है वो मोटा है और उसके बाद ये एक रिंग, इसे इस तरह से हम एक थ्रेड में डालकर और फिर इस तरह से पैक कर देंगे। तो ये जो है इस तरह के दो पीसेस हमें बनाने हैं। अगर आपको साइड लटकन्स भी बनानी है ये भी आपको DIY किट के साथ मिल जाएगी। स्क्रीन पर मेरे नंबर आ रहे हैं, वहाँ से आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए बनी हुई कितनी प्यारी लग रही है ये। ये किसी व्यूअर ने शेयर की थी, उनको इसका DIY किट चाहिए था, उन्होंने बहुत रिक्वेस्ट करके बोला कि मैम इसका DIY किट दीजिए, और पैटर्न इतना सुंदर था कि मेरा भी मन कर रहा था जल्दी से जल्दी मैं इसे बनाऊं। कैसा लगा है आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। Thanks for watching, bye bye.